सम्विदा स्वास्थ कर्मी की मांगें पूरी नहीं होने पर शहर में निकाली सम्विदा नीती की अर्थी सिवपुरी सिखबर सामडे आ रही है शिवपरी शहर में 15 दिसंबर को समविदा स्वास्थ कर्मी दो सूत्री मांगों को लेकर हड़ताल पर है समविदा स्वास्थ कर्मी नियमिती करण इवं नियमिती कर्मिचारियों को 90 प्रतिशत मांदे दिये जाने के मांग कर रहे है सम्विदा स्वास्थ कर्मियों की मांगे पूरी नहीं होने पर माधव चोक से होते हुए अस्पिताल चौराहे तक सम्विदा नीती की अर्थी निकाली गई जिसमें अस्पिताल चौराहे पर सम्विदा नीती की अर्थी को जलाया गया है गौरत लब है कि पूरे बद प्रदेश में सम्विदा स्वास्त कर्मी दो सूत्रे इमांगों को लेकर हर्ताल कर रहे हैं इसी कड़ी में शिवपुरी में सम्विदा स्वास्त कर्मियों ने सम्विदा नीती की अर्थी बना कर शहर के मुखे चौराहों से निकालते हुए अस्पताल चौराहे पर अर्थी को जुलाया क्या आगे सम्विदा स्वास्त कर्मियों ने बताया कि प्रदेश में सम्विदा नीती 2018 में लाई गई थी लेकिन उसको सरकार द्वारा अभी तक लागू नहीं किया गया इन पुमागों को लेकर करके अमने जंदकर सरकार से निविधन कर रहे हैं और तुम मत्वर्दे सेगार हमारी बात को अभी तरी प्रमाने की का से नहीं ले रही है इसलिए हमने सम्मेदा नीती के वजार 18 को बनाई थी जिसको आज तक लागू नहीं किया गया है उसकी अर्थ कर दीजिए और हम सब को नियमित कर दीजिए यह मांग को लेकर के आज हम सब लोग नहीं के रूप में मत्य प्रदेश में अपने जीवन को अहूतियां दी हैं हमने अपने जीवन को संकर्ट में डालके काम किया है मामा जीए हम सब पर फूल वर्था हैं और आज मामा सदृ हम पर लठ वर्था रहे हैं, हमारे लोगों को जेल पहुंचा रहे हैं, रस्वेशियों से बानकरके घृशीब करने जा रहे हैं, ये बहुत दुखा दिशते की हैं, मैं सिवराज सिंगी से, हम सब के मामा जीचे नि कि हम जब को नियमित करें और इस सम्मेदासिक मत्यप्रदिस को मुप्त करें।